Hello everyone, welcome back to my channel. आज के अपने इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे coelenterata से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना वीडियो। हमारा पहला प्रश्न है, फंजिया का साधारण नाम है। Common name of Fungia is the A Kukurmutta coral, B Lal coral, सी मस्तिष्क coral, D organ pipe coral. The correct answer of this question is option number A Kukurmutta coral. Fun कुकुरमुत्ता coral जो है वो फंजिया का साधारण नाम है। इसके अलावा अगर हम लाल कोरल को देखें तो लाल कोरल का जो साधारण नाम है वो होता है कोरेलियम। नाम आप बिल्कुल याद रखिएगा। मस्तिष्क कोरल का साधारण नाम होता है मिएंड्रेना, मिएंड्रीना, ठीक है। और आर्गन पाइप का होता है ट्यूबीपोरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुरूपता देखी जा सकती है। Polymorphism is seen in A coelenterata में, बी एनालिडा में, सी आर्थ्रोपोडा में, डी इकाइनोडर्मेटा में। The correct answer is A coelenterata में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेटाजेनेसिस पाया जाता है। Metagenesis occurs in A Hydra में, बी ओबेलिया में, सी ओरेलिया में, डी ट्यूबीपोरा में। The correct answer is option number B Obelia में। मेटाजेनेसिस किसमें पाया जाता है? ओबेलिया में। अगला प्रश्न देखते हैं, मेटाजेनेसिस किस वर्ग के जंतुओं में देखने को मिलती है? Metagenesis is observed in members of class A Hydrozoa, B Scyphozoa, C Anthozoa, D इन सभी में। Correct answer is A Hydrozoa. Hydrozoa में देखने को मिलती है। अगला प्रश्न देखते हैं, मेटाजेनेसिस की परिघटना देखने को मिलती है। The phenomena of metagenesis is seen in कुछ प्रोटोजोआ में, कुछ स्पंजों में, कुछ सिलेंट्रेट में, कुछ हेलमिन्थिस में। Correct answer is option number C कुछ सिलेंट्रेट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक त्रिजता समित अकशेरुकी प्राणी जिसमें केवल उत्तक विभेदन है रखा जाएगा। A radially symmetrical invertebrate animal with differentiation of tissues only will be placed in A Porifera में, बी नाइडेरिया में, सी प्लेटीहेलमिन्थिस में, डी इकाइनोडर्मेटा में। The correct answer is option number B Cnidaria में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इफायरा लार्वा किसके जीवन चक्र में होता है? Ephyra larva is found in the life cycle of A Aurelia, B Obelia, C Physalia, D Adamsia. The correct answer is option number A Aurelia. Aurelia में तीन लार्वा अवस्थाएं होती हैं। पहली होती है प्लानेन, प्लानेनुला, ठीक है, एक होती है प्लानेनुला, दूसरी होती है स्काई फिस्टोमा और तीसरी होती है इफायरा। अगला प्रश्न देखते हैं, कुछ ज्वालामुखीय द्वीपों के तटों के पास पाई जाने वाली प्रवाल भित्ति कहलाती है। A coral reef lying close to the shore of some volcanic islands is known as A प्रवाल द्वीप वलय अटोल, बी प्रवाल द्वीप कोरल आइलैंड, सी प्रवाल रोधिका वॉरियर रीफ, डी तटीय प्रवाल भित्ति फ्रिंगिंग रीफ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी तटीय प्रवाल भित्ति। तटीय प्रवाल भित्ति जो होती है ये ज्वालामुखी द्वीपों के तटों पर बनते हैं, ठीक है। कहाँ बनते हैं? ज्वालामुखी द्वीपों के तटों पर बनते हैं। जबकि जो प्रवाल रोधिका होती है ये कहाँ बनेगी? ये किनारों से दूर बनते हैं। और जो प्रवाल द्वीप वलय होता है ये जो है ये लैगून के चारों ओर बनता है। किसके चारों ओर बनता है? लैगून के चारों ओर बनता है। अगला प्रश्न देखते हैं, कोरल चट्टानें कौन से जंतु बनाते हैं? Coral reefs are formed by A mollusc, B echinoderm, C protozoa, D coelenterates. The correct answer is option number D coelenterates. Next question, इनमें से कौन एक कोरल नहीं है? Which of the following is not a coral? A Pennatula, B Tubipora, C Aquiline, D Cyanea. The correct answer is option number D Cyanea. Next question देखते हैं, निम्न में से कौन सा जंतु परजीवी नहीं है? Which one of the following is non parasitic animal? A मच्छर, बी फीताकृमि टैपवॉर्म, सी समुद्री एनिमोन, सी एनिमोन, डी जोंक leech. The correct answer of this option is option number C समुद्री एनिमोन। अगला प्रश्न देखते हैं, हाइड्रा में पुनर्जन्म जनन होता है। Regeneration in hydra occurs by A अभिरूपांतरण में एपिमॉर्फोसिस, बी संरचना विकास में मॉर्फोजेनेसिस, सी मॉर्फोलेक्सिस से, डी अभिरूपांतरण तथा संरचना विकास में epimorphosis and morphogenesis. The correct answer is option number C morphallaxis से। म-, जो रीजनरेशन होता है वो दो प्रकार का होता है। पहला होता है एपीमॉर्फोसिस, ठीक है, और दूसरा होता है एंडोमॉर्फोसिस, सॉरी मॉर्फोसिस होता है। तो इसमें फर्क क्या है? एपीमॉर्फोसिस किसे कहते हैं? जब शरीर का कोई भाग फिर से उत्पन्न हो जाता है उसे एपीमॉर्फोसिस कहते हैं। और मॉर्फोलैक्सिस में क्या होता है? जब छोट, अ, जब एक छोटे से भाग से संपूर्ण जीव का निर्माण हो जाता है तो उसको क्या बोलेंगे? मॉर्फोलैक्सिस बोलेंगे। और इसका एग्जाम्पल जो है वो है हाइड्रा, हाइड्रा और स्पंज। अगला प्रश्न देखते हैं, हाइड्रा में शारीरिक संगठन होता है। Body organisation is hydra is of A उत्तकी स्तर का टिश्यू ग्रेड, बी अंग स्तर का ऑर्गन ग्रेड, सी कोशिकीय स्तर का सेलुलर ग्रेड, डी अंग तंत्र स्तर का organ system grade. The correct answer is option number A टिश्यू ग्रेड, उत्तकी स्तर का। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है लेकिन मस्तिष्क में नहीं? Which of the following animals has a nervous system but no brain? A amoeba, B hydra, C तिलचट्टा, D केंचुआ। तो इसका सही जवाब होगा option number B hydra. Hydra में क्या होता है? अध्रुवीय यानी कि अनपोलराइज्ड, कैसी? अनपोलराइज्ड तंत्रिका कोशिकाएं, नर्वस सेल्स का एक तंत्रिका जाल, नर्व नेट होता है जो कि एक अल्प विकसित तंत्रिका तंत्र का निर्माण करता है। इसमें मस्तिष्क नहीं होता है जो कि नियंत्रण का कार्य कर सके। अगला प्रश्न देखते हैं, ओबेलिया के मेटाजेनेसिस के संबंध में निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? Regarding the metagenesis of Obelia which one of the following is not correctly matched? A gonagium अगुणित अवस्था, बी हाइड्रेंथ लैंगिक अवस्था, सी मेड्यूसा द्विगुणित अवस्था, डी प्लेनुला लैंगिक अवस्था। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी हाइड्रेंथ लैंगिक अवस्था, हाइड्रेंथ सेक्सुअल स्टेज। ओबेलिया में क्या होता है? तीन तरह के सदस्य होते हैं। पहला जो होता है वो होता है पॉलिप, ठीक है, इसको हम पॉलिप भी बोलते हैं या हाइड्रेंथ भी बोलते हैं। ये अलैंगिक अवस्था यानी कि असेक्सुअल स्टेज होती है। और दूसरा जो होता है वो होता है ब्लास्टो, ब्लास्टोस्टाइल्स। और तीसरा जो होता है वो होता है मेड्यूसा। तो ये सब आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बहुरूपी प्राणी है, polymorphic animal is A Hydrodactyla, B hydra, C Tubipora, D Metridium. The correct answer is option number A Hydrodactynia. Hydrodactynia क्या है? हाइड्रोडेक्टिनिया एक सिलेंट्रेट है और इसकी कॉलोनी में विभिन्न प्रकार के पॉलिप सदस्य होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन जंतु समूह फाइलम coelenterata के वर्ग एक्टिनोजोआ के उपवर्ग हेक्साकोरेलिया में सम्मिलित है? Which of the following sets of individuals of the phylum Coelenterata belongs to subclass Hexacorallia of the class Actinozoa? A. Zoanthus Alsonium Pennatula, B. Utricina Zoanthus Edwardsia, C. Edwardsia Hertia Tubipora, D. Antipes Gorgonia Heliopora. The correct answer of this option is option number B Utricina Zoanthus Edwardsia. अगला प्रश्न देखते हैं, दंशिका क्या है? What is a nematocyst? एक पूर्ण कोशिका, शरीर का अंग, सी एक कोशिका का भाग, डी कोशिकाओं का समूह। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, एक कोशिका का भाग, पार्ट ऑफ अ सेल। अगला प्रश्न देखते हैं। हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ किसमें होता है? Hypnotoxin is a poisonous substance produced by A परजीवी प्रोटोजोआ में, पैरासिटिक प्रोटोजोआ, बी स्पंज में, सी एस्केरिस में, डी निमेटोसिस्ट में। तो इसका सही जवाब होगा option number D nematocyst. Next question, hydra की दंश कोशिका से निकलने वाला विषैला द्रव है। Poisonous fluid present in nematocyst of hydra is A hypnotoxin, B hematin, C hemozoin, D agglutinogen. तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए हाइपोनोटॉक्सिन, हिप्नोटॉक्सिन सॉरी। अगला प्रश्न देखते हैं। हाइड्रा के निमेटोसिस्ट में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ है। Poisonous substance found in nematocysts of hydra is A hypnotoxin, B hematin, C heparin, D thrombin. तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number A hypnotoxin. Next question देखते हैं। दंशिका निम्न में पाई जाती है। Nematocysts are found in A Porifera, B coelenterata, C nematodes, D Annelida. तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी coelenterata. दंशिका जो होती है वो coelenterata में पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं। ओबेलिया की संवेदी कोशिकाएं हैं। Sensory cells of Obelia is A pinacocyte, B choanocyte, C collencyte, D lithocyte. The correct answer of this question is option number D lithocytes. Obelia के मेड्यूसा की एपिडर्मिस स्तर में लिथोसाइट नामक कोशिकाएं होती हैं। तो कहाँ होती हैं ये लिथोसाइट्स? ओबेलिया के मेड्यूसा का एक पार्ट, ओबेलिया के अंदर मेड्यूसा होता है, मेड्यूसा की जो एपिडर्मिस होगी उसके स्तर पे लिथोसाइट नामक कोशिकाएं पाई जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। Statocyst are found in A केंचुए में, बी कॉकरोच में, सी ओबेलिया में, डी पैरामीशियम में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी ओबेलिया में। अगला प्रश्न देखते हैं। प्लेन्यूला लार्वा किसके जीवन चक्र में बनता है? Planula larva occurs in the life cycle of A hydra, B Obelia, C comb jelly, D Echinococcum. तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा option number B Obelia. Planula larva coelenterata या निडेरिया संघ के कुछ जंतुओं के जीवन चक्र में होता है, जैसे ओबेलिया आदि। यह स्वतंत्र रूप से तैरने वाला लार्वा है। अगला प्रश्न देखते हैं।
डिप्लोब्लास्टिक अगुहिक अवस्था पाई जाती है इसमें। Diploblastic acoelomate condition is found in A केचुआ, बी एस्केरिस, सी समुद्री एनिमोन, डी प्लेनेरिया। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी समुद्री anemone, sea anemone. Next question, hydra सभी प्रकार के खाद्य पचा सकता है इसे छोड़कर। Hydra can digest all types of food except A बसा फैट्स, बी स्टार्च, सी शर्करा शुगर, डी प्रोटीन्स। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी स्टार्च। अगला प्रश्न देखते हैं। ओबेलिया के भोजन ग्रहण करने वाले जॉइंट्स कहलाते हैं। The feeding joints of Obelia are known as A blastostyles, B medusa, C gorangia, D polyp. The correct answer of this option is option number D polyp. Obelia क्या है? एक बहुरूपी जंतु है और इसकी कॉलोनी में कई प्रकार के सदस्य होते हैं और इनमें पॉलिप भोजन ग्रहण का कार्य करते हैं। भोजन ग्रहण का कार्य कौन करेगा? पॉलिप करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। हाइड्रा की किन कोशिकाओं को भ्रूणीय आरक्षण कहा जाता है? Which cells in hydra are called embryonic reserve? A उपकला पेशी की, पेशी कोशिकाएं एपिथेलियोमस्कुलर सेल्स, बी अंतराली कोशिकाएं इंटरस्टिशियल सेल्स, सी ग्रंथि कोशिकाएं ग्लैंड सेल्स, डी ग्रंथिल पेशी कोशिकाएं। तो इसको बोलेंगे ग्लैंडुलोमस्कुलर सेल्स। तो ऑप्शन इसका सही कौन सा हो जाता है? ऑप्शन नंबर बी अंतराली कोशिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऑरेलिया में रोपेलियम एक जटिल संरचना है। In Aurelia rhopalium is a complex structure of A दो संवेदी अंगों की टू सेंस ऑर्गन्स, बी तीन संवेदी अंगों की थ्री सेंस ऑर्गन्स, सी चार संवेदी अंगों की फोर सेंस ऑर्गन्स, डी पांच संवेदी अंगों की फाइव सेंस ऑर्गन्स। तो इसका ऑप्शन सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी पांच संवेदी अंगों की। रोपेलियम ओरेलिया जो है वो एक संवेदी संरचना है और इसमें कुल तीन प्रकार के संवेदी अंग होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। एक जो होता है उस वो होता है ऑसेली, ठीक है, ऑसेली होगा। दूसरा कौन सा होगा? ऑलफैक्ट्री पिट्स, ऑलफैक्ट्री पिट्स। और थर्ड जो होगा वो होगा टेंटोकुलोसिस्ट, ठीक है, टेंटोक्लोसिस्ट। तो ये प्रश्न थे आपके coelenterata से रिलेटेड। सभी महत्वपूर्ण प्रश्न को मैंने इसमें इंक्लूड किया है। और भी प्रैक्टिस सेट के लिए आप मेरे चैनल के साथ बने रहिए। अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद आ, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और।